मंदिर में प्रवेश के लिए हैं चार विशाल बारीक नकाशी से सजे द्वार। ये हैं सिहद्वार, गजद्वार, अश्वद्वार और बागद्वार। भगवान जगनात के देव रूप का एक पुराना इतिहास है और इनके उद्वार के बारे में एक बड़ी दिल्चस्प कहानी है। एक समय की बात है, मध्य भारत पर इंद्रद्युम्न नाम के राजा राज करते थे। वो भगवान विश्णू के बहुत बड़ी भक्त थे और उन्हें उनके दर्शन की इच्छा थी। एक दिन एक साध हु घूमते फिरते दर्बार में आया और राजा से बोला कि उडिशा में भगवान विश्णू को उनके असली स्वरूप नील माधव के तौर पर पूजा जाता है। राजा ने फोरण मुख्य पुजारी के भाई विद्यापती को हुकम दिया कि वो उडिशा जाकर नील माधव की खोच करे। एक लंबे थकान भरे सफर के बाद विद्यापती उडिशा पहुँचे। वहां उन्होंने एक कबीले के सरदार विश्ववासु को गुपचुप नील माधव की पहरेदारी करते पाया। उन्होंने विश्ववासु से विनती की कि वो उन्हें देव पूजा की जगा दिखाएं। मगर कबीले के सरदार ने इंकार कर दिया तो विद्यापती गाउं में ही ठहर गए कुछ समय बाद उन्हें विश्ववासू की बेटी से प्यार हो गया और उसके बाद उन्होंने उससे शादी कर ले शादी के कुछ ही दिन बाद विद्यापती ने अपने पतनी को एक शर्त पर कि विद्यापती को आँखों पर पट्टी बांध कर ले जाया जाएगा। मगर विद्यापती कभीले के सरदार की आँखों में धूल जोकने में काम्याब रहे। वो रास्ते में सर्सों के दाने किराते गए ताकि राजा के साथ आने पर वो भटके नहीं। कुप्त गुभा में पहुँचकर आँखों से पट्टी हटने के बाद जब विद्यापती ने नील माधव की दिव्य छवी देखी तो वो देखते ही रह गए। उन्होंने जल्दी से लौट कर राजा को सारी बात बताई। राजा फौरण अपने प्यारे भगवान के दर्शन पाने के लिए निकल पड़े। लेकिन जब राजा विद्यापती के साथ गुभा में पहुँचे तो उन्हें वहां कुछ नहीं दिखा। नील माधाव अंतर ध्यान हो चुके थे। राजा का दिल तोट गया। अब राजा की किस्मत उन्हें कहां ले जाएगी। क्या भगवान विश्णू उन्हें दर्शन देंगे। ये तो वक्त ही बता सकता था। पुरी में अभी हर तरफ हल चले है। रत ह्यात्रा उत्सव में एक महीना बाकी है। इसलिए रत बनाने वालों के लिए जून सबसे एहम महीना है। गर्मियों में तपते सूरज के तली, कारिगर विशाल रतों पर लगातार काम करते हैं ताकि ये वक्त पर पूरे हो जाए तैयार होने पर हर रत 40 फीट से ज्यादा यानी तकरीबन चार मंजिला इमारत जितना उंचा होगा। कारिगर शुरुवात करते हैं विशाल पहियों से, फिर बारी आती है एकसल की और उसके बाद बाकी की बाड़ी बनाते हैं। तीन रतों के लिए कुल 42 पहिये चाहिए होते हैं और उनमें बराबरी का बहुत ध्यान रखा जाता है क्यूंकि पहियों से ही भगवान का सफर आराम दायक होगा। तीन रतों पर तीन अलग अलग टीम्स राद दिन काम करती हैं ताकि ये विशाल रत उस बड़े उत्सव के लिए समय पर तयार हो जाएं। 2000 साल पहले हिंदु धर्म बड़े बदलावों से गुजरा था। उससे पहले वैदिक सिस्टम था जिसमें चीज़ें तै नहीं थी और वो सिर्फ ब्रामिन्स के लिए था। तो हिंदु इसम ने अपने आपको रिडिफाइन किया फ्रम वैदिक वे टू पुरानिक वे और खुद को कहानियों के जरीए प्रिजेंट किया। हर दिन भगवान को 6 बार भोग लगाया जाता है। मैं देखना चाओंगा कि आखिर क्यों पुरी को वो धाम मना जाता है जहां भगवान को दावत दी जाती है। मैं उस रसोई का खाना खाने वाला हूँ जिसे यहां हजारों की संख्या में आने वाले भक्त श्रद्धा से खाते हैं। यहां के मंदिर की रसोई भी बहुत विशाल है। जो करीब 100 फीट लंबी और 150 फीट चौड़ी है। बहार से देखने पर यह किसी किले से कम नहीं लगती। मंदिर के मुखे रसोई मुझे पास का बाजार दिखाते हैं। जहां से हर रोज सबजियां वगेरा आती है। भगवान जगनात का भोजन बनाने के लिए इसी इलाके की सबजियां इस्तिमाल की जाती है। आपिया डुनाविया लविन्योंस। अच्छा यह पता ही है कि मार्केट कितना पुरान है। यह हजर सल पुराना मार्केट है। उसका लाम में है लच्मी बजार। आजपास का जो जो मुखेते हैं वहीं से सब आता है। आलू, बिलाती आलू, टॉमाटोर, कुब्धी और भेंडी यह सब यूज नहीं होता है। मिरीच, ग्रिंचिली, काद्धी यूज होता है। काद्धू ट्रेडिशनल है। यह बात तो साफ है कि यही वो जगह है जहां भगवान की दावत होती है। दुनिया की सबसे बड़ी रसोईयों में से एक होने के नाते, इस रसोई में 600 रसोईये वो बनाते हैं जिसे महाप्रसाद कहते हैं। पहले से भगवान जगरनात को परोसा जाता है। उनके बाद देवी विम्ला को और उसके बाद ही इसे महाप्रसाद मना जाता है। खे ये महाप्रसाद, मंदिर आने वाला हर भक्त बिना महाप्रसाद लिये नहीं जाता